सुपर्णा, मैं हमेशा से तुमसे कुछ कहना चाहता था।
मुझे और बताइए।
आप मुझे बहुत पसंद।
हाँ, कभी नहीं कहा।
हाँ, मैं कई बार कहना चाहता हूँ, लेकिन मैं मुसलमान हूँ और आप हिंदू हैं।
हाँ, यही हमारी समस्या है।
हालांकि प्यार में इन धर्म मजहब का क्या मतलब है, ये इनसे परे है।
हाँ, ये सही है।
क्या आप शूद्र जाति के हैं?
शायद, लेकिन
ऊंची जातियां आपको कोई सम्मान और शिष्टाचार नहीं देंगी?
अगर ये सच है तो ये बहुत बुरी बात है। मुझे भी इस बात का बहुत दुख है। अच्छा, आप कहते हैं कि मेरी स्थिति बहुत दयनीय है।
हाँ, बहुत बुरा। इसका विरोध होना चाहिए। लेकिन आप देखिए, हमारे इस्लाम की नज़र में ऐसे कोई मतभेद नहीं है। हम सब एक समान ही हैं।
अब मैं क्या कर सकता हूं?
तुम मुसलमान बन जाओ, तब आपको बिना किसी भेद या मतभेद के समान सम्मान मिलेगा।
यदि हाँ, तो जब मैं मुसलमान बन जाऊंगा तो क्या मैं अशरफ बन जाऊंगा? क्या यह अतराफ होगा?
वह यानी
मैं अतराफ हो जाऊंगा क्योंकि अशरफ ऊंची जाति के मुसलमान हैं। अशराफ वो हैं जिनमें अरबों का खून बहता है। वे सच्चे और ईमानदार मुसलमान हैं। बाकी सब नीची जाति के हैं और मेरा अशरफ से कोई रिश्ता भी नहीं है।
लेकिन इस्लाम कहता है सभी एक जैसे हैं।
हाँ, लेकिन आप, नबी मोहम्मद, क्या आप दोनों एक जैसे हैं?
या अल्लाह, क्या आप जानते हैं कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं?
आपके बीच शिया, सुन्नी, अहमदिया, पशमानदा और भी कई संप्रदाय हैं। क्या तुम सब आपस में नहीं लड़ रहे हो? एक को देखकर दूसरे पर मोहित नहीं होना पड़ता। वे एक दूसरे की मस्जिद में पैर भी नहीं रखते। उनमें सबसे ऊंची जाति कौन है?
इनमें सुन्नी प्रमुख जाति प्रतीत होती है।
इतना ही नहीं, मुखालिद सुन्नियों में ऊंची जाति है, गैर मुखल्लिद निम्न जाति के हैं। फिर मुखालिदों में चार जनजातियां हैं। हनाफियों को छोड़कर बाकी सभी निचली जाति के हैं। हनाफियों में भी देवबंदी प्रमुख जाति थी। बरेलवी एक अल्पसंख्यक जाति है। देवबंदियों में भी हयाती ऊंची जाति है, ममाती निचली जाति है। फिर हयाती में आधिकारिक तौर पर बहत्तर जातियां हैं। इन्हें बहत्तर फिरके कहा जाता है और अनौपचारिक रूप से एक सौ से अधिक हैं। इसके अलावा अहमदियों को इस्लाम से बहिष्कृत किया जाता है और अछूतों से भी बदतर उनका अपमान किया जाता है और उन पर हमले किए जाते हैं।
लेकिन ये क्या है अल्लाह? ठीक है, ये सब छोड़ो, जो भी सोचते हो बस इतना ही जानते हो।
महिलाओं को आधा दमक होता है। संपत्ति के अधिकार पुरुषों के समान है। ऐसा कहा जाता है कि महिलाओं की गवाही पुरुषों की आधी गवाही होती है। ये सब भेदभाव और अपमान नहीं तो और क्या है? महिलाओं को मस्जिदों में प्रवेश न देना कोई गंभीर भेदभाव नहीं है। और समानता कहाँ है?
या अल्लाह,
क्या यह सब आपके धर्म में है कि एक आदमी नल गुरु बीबी कर सकता है, कि पतियों को अपनी पत्नी को पीटने, गुस्सा आने पर तीन तलाक देने और पत्नी को फिर से शिकार बनाने का अधिकार है?
आप ऐसा करते हैं या नहीं?
हाँ, अल्लाह, मैं ये सब क्यों करूँ?
ये अगली बात है। पहले मुझे बताओ कि तुम इस्लाम में हो या नहीं।
फिर अल्लाह, ये हमारे धर्म के कुछ अनुयायी हैं।
इसका पालन करना या न करना जरूरी नहीं है। पहले मुझे यह बताओ कि ये बुराइयाँ होती भी हैं या नहीं। यौन दासता को बढ़ावा देते हुए महिलाएँ ज्यादातर नर्क में जाती हैं। मुस्लिम पुरुष ज्यादातर मरने के बाद स्वर्ग जाते हैं। यहाँ केवल चार पत्नियाँ हैं। फिर स्वर्ग में आपके पास बहत्तर कुंवारी लड़कियाँ हैं, चाहे वे कोई भी हों। यही तर्क है। ये सब देखते हुए क्या इस्लाम कम से कम महिलाओं को इंसान के रूप में देखता है?
या अल्लाह, मेरा कैसा बोलो?
मेरे जैसी लड़की के सामने तू कुछ भी नहीं बोल सकता, जो लड़की तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानती।
अब कोई लाभ नहीं। मैं जाऊँगा सुपर्णा, तुम सचमुच बहुत सी बातें जानती हो।
अब्दुल जाने से पहले अच्छी तरह सुन लें। छह महीने पहले तक मैं भी यही सोचता था कि यह वीभत्स जातिवाद केवल हिंदू धर्म में ही है। मैं सोचता था कि ईसाई और मुस्लिम धर्मों में कोई जातिगत भेदभाव नहीं है। जातिगत भेदभाव देखकर बहुत दुख होता है। तदनुसार कुछ कम्युनिस्टों की शिक्षाओं ने मुझे हिंदू धर्म से ही नफरत करने पर मजबूर कर दिया। एक दिन हमारी जाति में एक बूढ़ा व्यक्ति आया जिसे रामायण और महाभारत की अच्छी समझ थी। बेबी, क्या जब कोई आकर कुछ कहता है तो उस पर विश्वास करना बुद्धिमानी नहीं है? एम ते ए तेलुगु एम ए राजनीति विज्ञान ने यह किया। इतना पढ़ा लिखा आदमी, यह अच्छा क्यों है? एक बार रूढ़िवादी धर्म ग्रंथों के साथ साथ कुरान और बाइबल को भी एक बार तर्कवादी दृष्टिकोण से पढ़ लें, फिर कोई निर्णय लेना और चले जाना। उनके निर्देशानुसार पढ़ने के बाद ही मुझे पता चला कि सनातन धर्म के किसी भी मानक ग्रंथ में जातिवाद का कोई उल्लेख नहीं है। यदि राम के कारण जातिगत भेदभाव किया जाता है। वशिष्ठ, जो शूद्र जाति में पैदा हुए थे, राम के गुरु थे। पोयवाडन वाल्मीकि द्वारा लिखित रामायण एक पवित्र ग्रंथ बन गया। भारद्वाज, याज्ञवल्क्य, विश्वामित्र, व्यास आदि आदि ये सभी जन्म से शूद्र हैं, लेकिन गुणकर्म से ब्राह्मण नहीं है। यादव जाति में जन्मे कृष्ण को भगवान के रूप में कैसे मापा जाता है? रावणासुर, महिषासुर जैसे लोग जो ब्राह्मण हैं, उन्हें राक्षस कैसे माना जा सकता है? ऐसे सैकड़ों उदाहरण देखने के बाद यह समझा जाता है कि हिंदू धर्म में कुछ अज्ञानी, अहंकारी और स्वार्थी लोगों ने मध्य युग में जाति भेदभाव को बढ़ावा दिया। आखिरकार भगवान कृष्ण ने स्वयं भगवत गीता में कहा है, चतुर्वर्ण माया द्वारा निर्मित है, गुण कर्म विभाग शाह। इसका मत।
मैंने गुण और कर्म के अनुसार चार वर्ण बनाए हैं। उन्होंने कहा कि हमारी पसंद इस पर निर्भर करती है कि हम क्या करते हैं, लेकिन किसी ने कहीं नहीं कहा कि यह जन्म पर निर्भर करती है। वह भी सिर्फ जातियां नहीं बल्कि जातियां हैं। अधिक समझने योग्य होने के लिए जन्म से शूद्र कर्मणा जयते द्विज वेद पके तो विप्र ब्राह्मण ब्रह्म का ज्ञान है, वह है। जन्म से सभी शूद्र हैं, ब्रह्म ज्ञान से ही वे ब्राह्मण बनते हैं, इसका मतलब है। सबसे पहले मुझे बहुत दुख हुआ कि मैंने कितनी जल्दबाजी में हिंदू धर्म का अपमान किया, जब मुझे एहसास हुआ कि रूढ़िवाद एक व्यापक अर्थ है कि परमात्मा न केवल साथी मनुष्यों में बल्कि हर जीवित प्राणी में मौजूद है। और जब से मैंने कई जगहों पर बाइबल, कुरान पढ़ना शुरू किया, उन लोगों को मारो और मार डालो जो हमारे देवताओं में विश्वास नहीं करते हैं, और उनकी पत्नियों को ले लो, संपत्ति को विभाजित कर दो जैसे वे विभाजित हैं, स्वर्ग को स्पष्ट करो। चाहे वे कितने भी अच्छे कर्म करें, वे सभी जो हमारे देवताओं में विश्वास नहीं करते, काफिर हैं, पापी हैं, वे सभी नरक में जाएंगे। ये सब देखो और सोचो कि तुम पागल हो रहे हो। अब बताओ अब्दुल, यद्यपि हमारे महत्वपूर्ण ग्रंथों में जातिवाद कहीं नहीं है, आत्मकेंद्रित लोग अपने द्वारा बनाई गई चीज का मजाक उड़ाते हैं। यदि हम उन विदेशी जनजातियों के पास जाएं जो एक या दो प्रमुख ग्रंथों में नफरत उगलती हैं, ये ऐसा है मानो चूहों के कारण घर जल गया और यशायाह झोपड़ियों में जाकर मर गया।